परिवार के बाद शुषान्त का अंतिन संसकार किया गया शुषान्त के श्राद कर्म की प्रक्रिया पटना की राजीग नगर इस्थित उनके आवास पर पुरिकी जा रही है 25 जून को नक बाल के बाद शब्डि जून को श्राद कर्म किया गया सनिवार यानि सताई जून को ब्रह्मा भूज का आयोजन किया जा रहा है इस दुख की बेला में शोक संतप परिवार ने एक संदेश जारी किया है जिसमें लिखा है अलविदा शुषान्त आपके लिए शुशान सीन राजबूत और हमारे लिए हमारा इकलोता और दुलारा गुलशन खुला दिल, बातुनी और तीज दिमाग, हर चीज को लेकर जिग्यासू, हर बाद को लेकर उत्सुख बड़ी सपने देखना और उन्हें सच कर दिखाना उनका शौक था मुस्कुराते तो पूर-पूर खिलोडता था परिवार के बड़ों का गौरव और बच्चों के प्रेणा पुझ थे एक दुर्बिन हमेशा साथ रखते शनिग्रह के छले को निहारने का शौक था हमें यह मानने में बरसू लगेंगे कि उनकी सहच हसी अब कभी भी हमारे कानों में नहीं गूझेगी विज्ञान की बाते हमें समझाने की उनकी ललक हमें फिर भी कभी देखने को नहीं मिलेगी वे परिवार में कभी ना भरी जा सकने वाली रितगता छोड़ गये हैं इस सुन्ने से हम अस्तबध हैं वे अपने प्रसंसकों से बेहत प्यार करते थे आप सबने हमारे गुल्षन पर जो असीन प्रेम बर्शाया है उसके लिए हम हिर्दे से रितग्य हैं अब वह हमारे साथ नहीं है उनकी स्वृति को सजोने के लिए हमने शुषांत सिंग्राजबूत फाउंडेशन के स्थापना की है उद्देश्य है शुषांत के पसंदीता छेत्र जैसे की सिनेमा विज्ञाना और खेल में उभड़ती प्रतिभाओं को समर्थन और प्रुथाहन देना है उनका बच्पन पट्टा के राजीव नगर में बीता था उनके आवास को हम उनका अस्मारक बनाने जा रहे हैं उनके हजारों किताब दुद्बिन फ्लाइब सिमुलेटर गिटार फर्नीचर एवं अन्य चीजों को प्रदर्शित करने का विचार है हमारी हार्दिक उक्षा है कि उनके प्रसंसक उनसे जुड़े रहें शुषांत के इंस्ट्राग्राम पेज को कडोरो प्रसंसको ने फॉलो करते हैं हम इसे लेगेसी अकाउंट की तरह चलाए रखना चाहते हैं जिस्ते कि शुषांत के दिल का रिष्टा उनके प्रसंसकों के साथ हमेशा बना रहे शोक संतब परिवार बता दें कि बीते चौदर जुंपर शुषांत की मौत मुमबई में हुई थी और मुखागनी उनके पिता ने दिया था शुषांत सिंग्राजपूट के निधन से उनका परिवार सत्मे में हैं कहा जाता है कि वो कथी तोर्थ बढ़ डिप्रेशन में थे शुषांत सिंग् अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्स्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें